सात नवंबर दो हज़ार तेईस दोपहर के यहाँ पर दो बजे ऑस्ट्रेलिया वर्सेस श्रीलंका के बीच में यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैच दोनों टीमों के लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये इस वीडियो से आपको ना बेहतरीन से बेहतरीन यहाँ पर डिफरेंशियल पिक्स बताने वाला हूँ। कौन से प्लेयर्स आपके लिए यहाँ पर जी एल के लिए सबसे बेस्ट रहेंगे, कौन से प्लेयर्स को आपको स्मॉल लीग में आज के मैच में डिफरेंशियल प्लेयर के चलते अपने टीम में रखना है, वो सारी चीज़ें इस आज के इस यहाँ पर वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो जो भी यहाँ पर नए यूजर्स आए हैं सभी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि एक लाइक और एक सब्सक्राइब के साथ आज का जो यहाँ पर वीडियो जो है ज़रूर शुरुआत कीजिएगा। हम चलते हैं यहाँ पर रिकॉर्ड्स की तरफ। अब बात करते हैं यहाँ पर पिच रिपोर्ट, क्योंकि पिच रिपोर्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। यह पिच जो है यहाँ पर वानखेड़े स्टेडियम मतलब मुंबई का यहाँ पर यह मैदान रहने वाला है। इस पिच के ऊपर अभी तक यहाँ पर वर्ल्ड कप में तीन चार मैचेस हुए, उसका रिकॉर्ड्स अगर देखोगे तो यहाँ पर एवरेज फर्स्ट इनिंग सबसे पहले तो यहाँ पर ये देखोगे हाई स्कोरिंग ग्राउंड है, यहाँ पर बैट्समैन को बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। तो यहाँ पर क्लियरली बताया भी गया है कि select more middle order batsman and wicket taker bowlers. यहाँ पर आपको मिडिल ऑर्डर के जो यहाँ पर बैट्समैन है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अब कौन से फर्स्ट इनिंग में सेकंड इनिंग में वो मैं आपको यहाँ पर आगे बताऊंगा। अभी यहाँ पर ध्यान में रखना कि मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन और जो विकेट टेकर्स है, खास करके जो विकेट टेकिंग एबिलिटी जिन पेसर्स के पास है वो आपके लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट रहेंगे। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर देखोगे यहाँ पर तीन सौ सत्रह है और एवरेज विकेट लॉस पर इनिंग देखोगे तो आठ है। तो यहाँ पर ये जरूर ध्यान में रखना, तीन सौ सत्रह मतलब यहाँ पर ये पिच जो है यहाँ पर बैटिंग के लिए बहुत बढ़िया रहने वाला है। अब बात करते हैं यहाँ पर आपके लिए जैसे कि इंपॉर्टेंट, अब देखो पिछले चार मैचेस इस पिच के ऊपर जो खेले गए थे, बैटिंग से पाँच सौ चौंसठ फैंटेसी पॉइंट्स दिए थे और तीन सौ अट्ठानवे यहाँ पर बॉलिंग से पॉइंट्स दिए थे। ये ज़रूर ध्यान रखना। तो यहाँ पर <clears throat> sorry तो यहाँ पर ज़रूर ध्यान में रखिएगा कि इस पिच के ऊपर आपके लिए यहाँ पर बैट्समैन के लिए बहुत ज़्यादा यहाँ पर इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अब यहाँ पर सबसे पहले बात हम बात करते हैं कि फर्स्ट इनिंग और सेकंड इनिंग में क्या हो जाता है। अगर देखो टीम यहाँ पर जो भी टीम पहले बैटिंग करती है फर्स्ट इनिंग में तो यहाँ पर तीन सौ चौदह पॉइंट्स यहाँ पर बैटिंग से फैंटेसी पॉइंट्स दिए हैं और जो भी टीम फर्स्ट बॉलिंग करती है तो एक सौ तिरपन का सिर्फ यहाँ पर इन्होंने फैंटेसी पॉइंट्स दिए। लेकिन जैसे सेकंड इनिंग में आओगे, सेकंड इनिंग में जो भी टीम बैटिंग करती है उनके बैट्समैन आपके लिए रिस्की रहेंगे। उसका रीज़न क्या है आप देख सकते हो यहाँ पर पाई चार्ट में, तो वहाँ पर आपको पता चल गया होगा कि बॉलर्स सेकंड इनिंग में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो यहाँ से एक पता चलता है आपको, यहाँ पर ध्यान से रखिएगा, जो टीम फर्स्ट बैटिंग करेगी उनके बैट्समैन सबसे ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट्स देते हैं और जो टीम सेकंड बॉलिंग करेगी उनके फैंटेसी पॉइंट्स बॉलिंग के सेक्शंस के प्लेयर सबसे ज़्यादा विकेट लेते हैं। तो ये ज़रूर ध्यान में रखना, जो भी टीम पहले बैटिंग करेगी उनके प्लेयर्स आपके टीम में सबसे ज़्यादा होने चाहिए। बहुत ज़्यादा टक्कर का मुकाबला होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। अफगानिस्तान की टीम भी यहाँ पर आज के मैच में बहुत अच्छा टक्कर दे सकती है। तो अगर यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया टीम पहले बैटिंग करती है तो उनके लगभग आपको सात से आठ प्लेयर्स अपने टीम में रखने हैं। मतलब कि क्या कहना है मुझे कि ज़्यादा से ज़्यादा प्लेयर्स जो रहेंगे वो जो भी टीम पहले बैटिंग करेगी उनके आपके यहाँ पर टीम में रहने चाहिए। ठीक है, ये ज़रूर ध्यान में रखना। अब यहाँ पर बात करते हैं यहाँ पर पेसर्स और स्पिनर्स को सबसे ज़्यादा किसको विकेट्स मिलते हैं। सबसे पहले तो देख सकते हैं आप यहाँ पर पेसर्स को यहाँ पर ज़्यादा विकेट्स मिले सिक्सटी टू, मतलब कि यहाँ पर आप देखोगे तो सिक्सटी टू परसेंटेज यहाँ पर पेसर्स को विकेट मिलते हैं और थर्टी फोर परसेंट यहाँ पर आपको दिखेंगे स्पिनर्स को विकेट मिलते हैं। और उससे भी यहाँ पर बेहतर रिकॉर्ड क्या रहेगा फर्स्ट इनिंग और सेकंड इनिंग का। तो यहाँ पर फर्स्ट और सेकंड इनिंग में दोनों में भी आपको पेसर्स का बोलबाला दिखेगा। अगर आप स्पिनर्स की बात करेंगे तो फर्स्ट इनिंग में से एक दो स्पिनर्स आप रख सकते हो जो कि विकेट टेकिंग एबिलिटी उनके पास है, या फिर सेकंड इनिंग में आप देखोगे पिछले चार मैचेस में यहाँ पर सिर्फ एक यहाँ पर विकेट मिला है। तो ये ज़रूर ध्यान में रखिएगा कि सेकंड इनिंग में स्पिनर्स आपको अपने टीम में नहीं रखने हैं, ठीक है। अगर स्पिनर रखना है तो फर्स्ट इनिंग में जो भी टीम बॉलिंग करेगी उसका सिर्फ आप एक भी रखोगे तो भी आपके लिए अच्छा रहेगा। लेकिन पेसर्स इस पिच के ऊपर सिर्फ टीम में नहीं बल्कि कैप्टन से और वाइस कैप्टन से भी चॉइसेस इस मैच में रहेगी। अब कौन से कैप्टन वाइस कैप्टन आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो उससे पहले आप मैं आपको बता देता हूँ कि इस पिच के ऊपर टॉप प्लेयर्स इस पिच के ऊपर कौन से प्लेयर्स खेले। सबसे पहले ये बताऊंगा कि यहाँ पर अफगानिस्तान की टीम इस पिच के ऊपर पहली बार खेल रही है, ठीक है, ओ डी आई की बात कर रहा हूँ मैं। अब ऑस्ट्रेलियन टीम यहाँ पर खेली है इस पिच के ऊपर वानखेड़े के स्टेडियम पर, तो कौन से प्लेयर इस पिच के ऊपर सबसे बढ़िया खेले? पहले आते हैं मिचेल स्टार्क। इस पिच के ऊपर बहुत बढ़िया इनका रिकॉर्ड है, दो मैचेस में एक सौ लगभग नवासी पॉइंट्स इन्होंने यहाँ पर इस पिच के ऊपर दिए हैं। फिर आते हैं डेविड वार्नर, दो दो मैचेस में एक सौ इकहत्तर पॉइंट्स, मतलब बहुत बढ़िया इनका यहाँ पर रिकॉर्ड रहता है। मिचेल मार्श एक एक मैच में ही डायरेक्ट एक सौ तेरह रन, मतलब एक सौ तेरह फैंटेसी पॉइंट्स लगभग ये अस्सी या नब्बे रन इन्होंने बनाए थे। मार्कस स्टोइनिस इस पिच के ऊपर इनको असिस्ट मिलता है और इस मैच में बॉलिंग भी कर सकते हैं। पैट कमिंस साठ पॉइंट्स इन्होंने दिए। स्टीव स्मिथ इस यहाँ पर इस पिच के ऊपर ज़्यादा बैटिंग से अच्छा नहीं किया, लेकिन यहाँ पर पिच जो है थोड़ा सा बैटिंग पिच है, अगर टीम पहले बैटिंग करती तो आपके लिए इंपॉर्टेंट। और एडम ज़ैम्पा यहाँ पर दो मैचेस में इकतालीस पॉइंट्स। तो ये जो प्लेयर है इस पिच के टॉप प्लेयर्स है, तो ये यहाँ पर ज़रूर ध्यान में रखिएगा, जिसको हम क्या बोलते हैं इसको वेन्यू रिकॉर्ड यहाँ पर ऑस्ट्रेलियन प्लेयर्स के फेवर में यहाँ पर जाता है। लेकिन यहाँ पर ज़रूर ध्यान में रखना कि जो भी टीम यहाँ पर फर्स्ट बार खेलती है बहुत बढ़िया खेलती है, तो अफगानिस्तान को भी आपको कम नहीं समझना है, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर टॉप हेड टू हेड में। सबसे पहले तो ऑस्ट्रेलियन टीम की तरफ से टॉप हेड टू हेड मतलब अफगानिस्तान के खिलाफ कौन से प्लेयर अच्छा खेलते हैं। अगेन आपको दिखेगा एक ही मैच खेला डेविड वार्नर ने इनकी टीम के खिलाफ नब्बे रन बनाए थे, एक सौ पाँच का एक सौ पाँच फैंटेसी पॉइंट्स दिए थे। तो अगर आप देखोगे तो एक सौ पाँच एवरेज पॉइंट दिखेंगे आपको। फिर पैट कमिंस उनासी पॉइंट्स, एडम ज़ैम्पा सतहत्तर, एलेक्स कैरे इस मैच में एलेक्स कैरे अगर आते हैं तो आपके लिए वो कैसे पिक रहेंगे, डिफरेंशियल पिक रहेंगे। अपने टीम में उनको डिफरेंशियल पिक के चलते टीम में रखना है मतलब रखना है, ठीक है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया का ना बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा फ्लॉप होने के चांसेस है, खास करके middle order. David Warner Mitchell Marsh ऊपर से खेल सकते हैं, लेकिन जो मिडिल ऑर्डर है थोड़ा सा खराब जा सकता है, उसमें यहाँ पर एडम एलेक्स कैरे को बैटिंग मिल सकती है। अगेन वही बात, मार्कस स्टोइनिस चौवन पॉइंट्स, मिचेल स्टार्क इकतीस और स्टीव स्मिथ यहाँ पर इकतीस पॉइंट, जो कि अफगानिस्तान के खिलाफ ये यहाँ पर ऑस्ट्रेलियन टीम के टॉप प्लेयर्स यहाँ पर आपको दिखेंगे। और वही बात करते हैं अब अफगानिस्तान टीम की तरफ से, तो नजीबुल्लाह जादरान अगर आज के मैच में ये प्लेयर खेलता है, हमेशा टी ट्वेंटी हो या फिर ओ डी आई हो, ये प्लेयर ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ बहुत ही बढ़िया खेलता है, तो इसलिए आपके लिए नजीबुल्लाह यहाँ पर जादरान दिखेंगे, सत्तर का इनका एवरेज है। गुलबदीन नईम यहाँ पर आज के मैच में अगर खेलते हैं चांसेस कम है, लेकिन अगर खेलते हैं तो ये भी डिफरेंशियल बनेंगे। राशिद खान चौंसठ, मुजीबुर रहमान तिरेपन का एवरेज पॉइंट है और यश शाहिदी जो कि इस टीम के कप्तान है। अब यहाँ पर ज़रूर ध्यान में रखना इन दो प्लेयर्स के ऊपर, यहाँ पर राशिद खान और आपके नजीबुल्लाह जादरान, इस मैच में ये प्लेयर बहुत बड़ा कर सकते हैं, तो इसलिए आपके लिए यहाँ पर ये प्लेयर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। तो ये ज़रूर ध्यान रखना, ये रहेंगे यहाँ पर top head to head records. अब यहाँ पर आपके लिए थोड़ा सा जी एल के लिए, जो जी एल खेलते हैं या फिर जो स्मॉल लीग खेलते हैं, तो यहाँ पर आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट रिकॉर्ड क्या है ध्यान से देखिएगा। अगर टॉस होता है और टॉस के बाद पता चलता है कि ऑस्ट्रेलियन टीम पहले बैटिंग कर रही है, तो आपके जीएल्स के टीम में या फिर स्मॉल लीग के टीम में ये प्लेयर आपके जो भी यहाँ पर दिख रहे हैं वो आपको फिक्स प्लेयर के चलते अपने टीम में रखना है। मतलब कि अगर आप दस ग्रैंड लीग की टीमें बनाते हो तो दस ग्रैंड लीग के टीमों में ये जो सात से आठ प्लेयर्स है ना, वो आपको फिक्स अपने टीम में रखना है, क्योंकि इनका यहाँ पर फर्स्ट बैटिंग करते हुए एवरेज सबसे बढ़िया रहा है जब ये ओ डी आई खेलते हैं तो, ठीक है। तो ये ज़रूर ध्यान में रखना, अगर ऑस्ट्रेलिया की टीम पहले बैटिंग करती है, फिक्स प्लेयर आपको यहाँ पर ऑस्ट्रेलियन टीम और यहाँ पर अफगानिस्तान टीम की तरफ से आपके लिए, दोनों तरफ से आपके लिए सबसे ज़्यादा फिक्स प्लेयर्स अपने टीम में रखने। सबसे पहले आते हैं यहाँ पर डेविड वार्नर, फर्स्ट बैटिंग करते हुए एक सौ तेईस पॉइंट पाँच का यहाँ पर इनका फैंटेसी पॉइंट्स दिए हैं चार मैचेस में, तो ये ज़रूर ध्यान रखना, बहुत बढ़िया रहेंगे। एडम ज़ैम्पा एक सौ तेरह पॉइंट्स दिए हैं चार मैचेस में। फिर यहाँ पर आपको मतलब कि ये हर मैच में देते हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ चार मैचेस में आपको एक सौ तेरह दिखेंगे, बल्कि ये एवरेज रहेगा जहाँ पर जब भी यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया टीम पहले बैटिंग करती है तब यहाँ पर एडम ज़ैम्पा सेकंड बॉलिंग करते हुए यहाँ पर बहुत ज़्यादा विकेट सरकाते हैं, मतलब कि लगभग आप बोल सकते हो तीन से चार विकेट्स। फिर मिचेल मार्श यहाँ पर हर मैच में नब्बे पॉइंट्स देते हैं फर्स्ट बैटिंग करते हुए। ट्रेविस हेड सत्तासी पॉइंट्स, फिर मैक्सवेल इस मैच में खेलेंगे सतासी पॉइंट्स, यहाँ पर मार्कस स्टोइनिस बयासी, ओमर जाई यहाँ पर तिहत्तर और नूर अहमद जो कि यहाँ पर रहेंगे आपके बहत्तर पॉइंट्स। तो ऑस्ट्रेलियन टीम पहले बैटिंग करती है तब ये प्लेयर्स आपके कैसे रहेंगे अपने टीम में, फिक्स प्लेयर रहेंगे। ये लगभग यहाँ पर आपके लिए आठ प्लेयर्स है, बाकी के तीन प्लेयर्स आपको अपने टीम से यहाँ पर कैसे करना है, थोड़े से रोटेट करके जाना है। तीन टीमों को, तीन प्लेयर्स को आपको रोटेट करके जा सकते हो अपने दस के दस जी एल टीम में या फिर बीस जी एल टीम में, ठीक है, ये ज़रूर ध्यान रखना। अब ये ऑस्ट्रेलिया टीम कर रही थी, अब अफगानिस्तान टीम की पहले बैटिंग आती है तब आपके टीम में कौन से प्लेयर फिक्स प्लेयर के चलते अपने टीम में रखना है। अब यहाँ पर आपको अफगानिस्तान के प्लेयर्स ज़्यादा दिखेंगे, उसका रीज़न क्या है कि अफगानिस्तान जब भी टीम पहले बैटिंग कर रही है ना, इस टूर्नामेंट में वर्ल्ड कप में यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा मैचेस जीते हैं और उनके कौन से प्लेयर सबसे बढ़िया करते हैं। सबसे पहले आएंगे यहाँ पर आप देखो एडम जैम्पा एक सौ छत्तीस पॉइंट्स दिए थे, ये आपको फिक्स प्लेयर के चलते अपने टीम में रखना है। फिर आएंगे मुजीबुर रहमान, जब भी अफगानिस्तान टीम पहले बैटिंग करती है मतलब सेकंड बॉलिंग आती है, मुजीबुर रहमान तीन से चार विकेट चटका देते हर मैच में। फिर राशिद खान, जैसा कि मैंने बोला था अगर अफगानिस्तान टीम पहले बैटिंग करती है ना तो यहाँ पर आपके लिए आज का मैच का रिजल्ट थोड़ा सा अलग दिखेगा, अफगानिस्तान जीत भी सकती है। रहमानुल्लाह रहमानुल्लाह गुरबाज एक सौ दस, और ये हमेशा ध्यान में रखना रहमानुल्लाह गुरबाज, राशिद खान और मोहम्मद नबी, ये तीन ऐसे प्लेयर है जहाँ पर सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है अफगानिस्तान को, तब ये हमेशा अच्छा करते ही करते हैं। तो रहमानुल्लाह गुरबाज पिछले दो तीन मैच फ्लॉप रहे, लेकिन इस मैच में बहुत बड़ा स्कोर कर सकते हैं। फिर आए अली खिल, विकेट कीपर के सेक्शंस में इनके पॉइंट्स मिलते हैं, इक्यासी पॉइंट्स इन्होंने मिले थे। मोहम्मद नबी दिखेंगे आपको छिहत्तर पॉइंट्स, मैक्सवेल और कमिंस, ये रहेंगे आपके आठ प्लेयर्स और फिक्स अफगानिस्तान टीम अगर पहले बैटिंग करती है तो। तो दोनों को अच्छे से समझिएगा, ये रिकॉर्ड्स आपके लिए बहुत ज़्यादा मायने रखेंगे। खास करके अगर आप जी एल खेल रहे हो तो आप जी एल भी जीत सकते हो इस रिकॉर्ड से। और इस रिकॉर्ड्स को क्या करना है, आपको दस मैचेस तक ऐसे ही खेलना है, सिर्फ एक या दो मैच ट्राई नहीं करना है। जी एल जीतना है तो आपको थोड़ा सा ट्राई करना ही पड़ेगा, ठीक है, तो ये ज़रूर ध्यान में रखिएगा। फिर आती है यहाँ पर एक्स फैक्टर प्लेयर्स कौन से आपके लिए आज के मैच के लिए। मैंने यहाँ पर किसको दिया है, राशिद खान, मोहम्मद नबी और फजल फारूकी, ये तीन क्यों रहेंगे एक्स फैक्टर। अगर यहाँ पर अफगानिस्तान जीत गई तो इन तीनों का सबसे ज़्यादा यहाँ पर रोल रहेगा आज के मैच में। नंबर वन पर राशिद खान रहेंगे, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट ये भी चीज़ है क्योंकि अफगानिस्तान यहाँ पर इतना फोकस क्यों खेलेगी ये मैच, क्योंकि ऑस्ट्रेलियन बोर्ड ने यहाँ पर पिछले साल जो है पिछले साल से अफगानिस्तान से क्रिकेट खेलना बंद किया था। मतलब कि यहाँ पर जो सीरीज़ होती है ना, एक दिवसीय या फिर टी ट्वेंटी सीरीज़, ओ डी आई की सीरीज़, वो खेलती नहीं है। तो इसलिए यहाँ पर वो जो बदला है यहाँ पर लेने के चक्कर में यहाँ पर राशिद खान, मोहम्मद नबी, फजल फारूकी, ये तीनों प्लेयर सबसे बेस्ट खेलते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट ये चीज़ क्या है, ये तीनों भी प्लेयर क्या खेलते थे, K F C Big Bash League जो ऑस्ट्रेलियन टीम थी, थी तो उनको सभी को यहाँ पर इन तीनों को अच्छे से पता है। तो इसलिए आपके लिए आपके लिए कैसे प्लेयर रहेंगे एक्स फैक्टर प्लेयर्स, मतलब कि डिफरेंशियल, जो कि आज के मैच में जी एल में इन इन प्लेयर्स को आप कैप्टनसी दे सकते हो, ये बहुत बड़ा यहाँ पर पॉइंट्स दे सकते हैं आज के मैच में, ठीक है, तो ये ज़रूर ध्यान में रखिएगा। फिर आते हैं यहाँ पर आपके लिए कैप्टनसी चॉइसेस, जो कि आज के मैच के लिए। अब यहाँ पर मैंने कैप्टनसी जो चॉइसेस दी है वो किसके फेवर में दी है, यहाँ पर अगर ग्राउंड देखोगे तो सबसे ज़्यादा फेवर में दिखेगा थोड़ा सा ऑस्ट्रेलियन टीम की तरफ से, क्योंकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट्स उनके ही टीम्स यहाँ पर प्लेयर्स ने दिए हैं। तो आपके लिए नंबर वन पर रहेंगे David Warner, Zampa, Maxwell, Pat Cummins और यहाँ पर स्टार्क्स। ये आपके लिए सिर्फ जी एल हो या फिर स्मॉल लीग हो, इन इन प्लेयर्स को अपने टीम में आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हो। ये बहुत ज़्यादा यहाँ पर आपके लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट रहने वाले।
ठीक है, तो ये रहेंगे मेरे आज की मैच की यहाँ पर प्रेडिक्शन, जो कि आपके लिए यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर प्लेयर्स बता दिए, सारे रिकॉर्ड्स बता दिए। अब इन रिकॉर्ड से चलते आप अपनी टीम बनाते हो तो आपको यहाँ पर जीएल जीतने में स्मॉल लीग्स या फिर मिनी जीएल सारी चीज़ें आपको यहाँ पर अल्ट्रा क्लीनसिप हो जाएगी, तो ये ज़रूर ध्यान में रखना। अब चलते हैं यहाँ पर हम किस कहाँ पर जो स्मॉल लीग की टीम, लेकिन ये ज़रूर ध्यान में रखना, ये मेरी यहाँ पर डेमो स्मॉल लीग की टीम रहेंगी, फाइनल स्मॉल लीग टीम नहीं रहेगी। फाइनल स्मॉल लीग टीम के लिए आपको कहाँ जाना है, Telegram Channel की लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर जाके जुड़ सकते हो। अब फाइनल स्मॉल लीग टीम में मेरे रहमानुल्लाह गुरबाज मेरे आज के मैच में फिक्स रहेंगे। अगर आज के मैच में कैरे खेलते हैं तो कैरे को भी मैं यहाँ पर अपने टीम में रखूँगा। अभी तो यहाँ पर नहीं रख रहा हूँ क्योंकि चांसेस कम है इनके खेलने के, अगर खेलते हैं तो मैं अपने टीम में ज़रूर रखूँगा। बैटिंग के सेक्शन से आपके लिए ऑस्ट्रेलियन प्लेयर्स ज़्यादा से ज़्यादा अपने टीम में रखने, जैसे कि डेविड वार्नर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आज के मैच में। देखो स्टीव स्मिथ, अगर टीम ऑस्ट्रेलियन टीम पहले बैटिंग करती है तो स्टीव स्मिथ मेरे टीम में रहेंगे और ट्रेविस हेड भी, ये तीनों भी मेरे टीम में रहेंगे। बैटिंग के सेक्शन से अफगानिस्तान से मैं ट्राई नहीं करूंगा आज के मैच में, ऑलराउंडर के सेक्शंस के जो प्लेयर्स हैं उनको अपने टीम में मैं आज के मैच में रखूंगा, ओमरजाई, नबी और यहाँ पर मैक्सवेल। और बॉलिंग सेक्शन जैसे ही आता है जिसमें राशिद खान फिक्स रहेंगे आज के मैच में, जैम्पा, स्टार्क और आपके कमिंस, ये रहेंगी मेरी स्मॉल लीग की डेमो टीम, जिसमें कैप्टनसी के लिए चॉइसेस आपके लिए बहुत ज़्यादा है, लेकिन मेरे कैप्टन यहाँ पर डेविड वार्नर को रखा है और वाइस कैप्टन आपके अगर मैक्सवेल खेलते हैं, क्योंकि इस पिच के ऊपर स्पिनर्स को सेकंड इनिंग में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, तो मैक्सवेल यहाँ पर इनके फिफ्थ बॉलिंग ऑप्शन रहते हैं, लगभग दस ओवर्स भी डाल सकते हैं, या फिर अगर मार्कस स्टोइनिस भी खेलते हैं तो उसमें यहाँ पर इनके छः या सात ओवर्स भी आज के मैच में हो सकते हैं। तो बाकी चॉइस आपके लिए वो कौन सा है, राशिद खान भी सबसे बेस्ट है कैप्टनसी और vice captaincy. Final small league team आपको टेलीग्राम पर मिलेगी, वहाँ पर जाइए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आपको वहाँ पर जाके जुड़े रहिएगा, ठीक है। और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है, क्योंकि अगर आपको थोड़ी सी भी हेल्प मिली होगी इस चैनल से, मेरे यहाँ पर प्रेडिक्शन से, तो आप सबसे रिक्वेस्ट है एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।